पूर्व पीएम और कांग्रेस के दिवंगत नेता rajiv gandhi, जिनके चर्चे अक्सर राजनीति में सुनाई देते हैं, उनके द्वारा किए गए कार्यों की आज भी चर्चा होती है। इसी के साथ कई विवाद भी हैं जिनको लेकर वो सुर्खियों में रहा करते हैं। आज rajiv gandhi ki jayanti है तो आज उन्हीं से जुड़े कार्यों के बारे में बात करेंगे। वैसे तो विपक्ष हमेशा से ही rajiv gandhi के कई फैसलों को लेकर कांग्रेस पर हमलावर रहता है, लेकिन फिर भी कई बड़े फैसलों को लेकर rajiv gandhi का नाम आज भी लिया जाता है। आज जो आप 18 साल की उम्र में मतदान करते हैं, ये rajiv gandhi की ही देन है। उनके समय में मतदान करने की उम्र 21 साल हुआ करती थी, लेकिन rajiv gandhi ने मतदान करने की उम्र को 18 साल कर दिया था। इसी के साथ rajiv gandhi ने ईवीएम मशीन को चुनाव में शामिल करने के लिए भी कई कदम उठाए थे। उनका मानना था कि ऐसा करने से चुनाव प्रक्रिया में सुधार होगा और बैलेट पेपर में होने वाली धांधली को रोका जा सकेगा। इसके साथ ही गांव के विकास को लेकर भी rajiv gandhi ने कई फैसले लिए थे। rajiv gandhi का मानना था कि देश के गांव की उन्नति देश की उन्नति है। उन्होंने गांव को सशक्त बनाने के लिए कई कदम उठाए थे। पंचायती राज का फैसला भी rajiv gandhi ने ही लिया था। उन्होंने पूरे देश में ग्राम सरकार की अवधारणा लागू की और संविधान में संशोधन करके ग्राम पंचायतों को सशक्त किया था। उन्होंने गांव की आबादी को अपना फैसला खुद करने की स्वतंत्रता दी थी। इतना ही नहीं, वो कहते थे कि जब ग्राम पंचायतों को सत्ता में वो दर्जा मिलेगा जो संसद और विधानसभा का है, तो लोकतंत्र में गांव की भागीदारी बढ़ जाएगी। साल 1985 में पंचायती राज अधिनियम के जरिए rajiv gandhi सरकार ने पंचायतों को वित्तीय और राजनीतिक अधिकार दिए थे, जिसके बाद आज छोटे-छोटे गांव में प्रधान पंचायतों को पावर मिली हुई है। इसके साथ ही कंप्यूटर और विज्ञान का श्रेय भी rajiv gandhi को दिया जाता है। आज जो कंप्यूटर आप चला रहे हैं उसकी पहल rajiv gandhi ने की थी। उनका मानना था कि युवा पीढ़ी कंप्यूटर और विज्ञान के जरिए ही आगे जा सकती है। rajiv gandhi जब पीएम थे तो उन्होंने विज्ञान और टेक्नोलॉजी के लिए सरकारी बजट को बढ़ाया था और ये पहल की गई थी कि हर देशवासी कंप्यूटर का प्रयोग कर सके। rajiv gandhi जब पीएम थे तो उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में ऐसा ही एक प्रभावी कदम उठाया था। उन्होंने 1986 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का ऐलान किया था, जिसके तहत पूरे देश में जवाहर नवोदय विद्यालय की स्थापना करने का काम शुरू हुआ था। इस कार्यक्रम का मकसद था कि गांव में रहने वाले बच्चे भी अपनी पढ़ाई को एक नई दिशा दे सके और एक शिक्षित समाज का निर्माण हो सके। चीन और भारत के बीच उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ था, जिसके बाद से भारत और चीन के बीच संबंध बहुत खराब हो गए थे। इसके बाद 1988 में पीएम रहने के दौरान rajiv gandhi ने चीन की यात्रा की और भारत चीन संबंधों को सामान्य करने की कोशिश की थी ताकि दोनों देशों के बीच शांति बनी रहे। इसी सराहनीय कार्य को लेकर rajiv gandhi का नाम आज भी बार-बार लिया जाता है। खबर यहीं तक थी। इसके साथ आप देखते रहिए punjab kesari.com।